हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आपको अपने चैनल EXAM CRACK में Testbook के द्वारा उपलब्ध कराया सेट का जीके जीएस का फुल सोल्यूशन कराया जा रहा है। इसमें 50 जीके जीएस और करंट का प्रश्न है और 20 साइंस का प्रश्न है, जिसका कि सोल्यूशन कराया जा रहा है। कृपया वीडियो में लास्ट तक बने रहें और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। आइए प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न संख्या है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में बिहुला महोत्सव अत्यंत लोकप्रिय है? तो बिहुला महोत्सव कहाँ लोकप्रिय है? तो ये आपको अपना बिहार में लोकप्रिय। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? इसका आंसर आएगा एक नंबर ऑप्शन। अगला प्रश्न क्या करा कि निम्नलिखित में सॉरी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस देश में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो यह कनाडा में किया गया और यह नौ फीट ऊंची मूर्ति है, चार फीट के बेस पे बना हुआ है, नौ फीट ऊंची मूर्ति। ऑप्शन हो जाएगा आपको डी नंबर। अगला प्रश्न क्या करा कि पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष आपको मीरा कुमार थी। पहली महिला प्रधानमंत्री प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, सॉरी पर राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? मौलिक कर्तव्य नहीं है तो चुनाव प्रक्रिया में भाग लेना यह नागरिकों का अधिकार है, न कि मौलिक कर्तव्य है। बाकी संविधान का पालन करना, महिलाओं की गरिमा का अपमानजनक प्रथाओं का त्याग करना, देश की रक्षा करना, यह जो है मौलिक कर्तव्य में आता है। अगला प्रश्न क्या करा है, भारत के किस राज्य को पहली बार पंचायत मिला था? तो पंचायती राज सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिला में लागू किया गया था और यह कब किया गया था? तो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में किया गया था, दो अक्टूबर को किया गया था। अगला प्रश्न क्या हो जाएगा, अर्जुन पुरस्कार किसके लिए दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर। सातवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ पचासी से नब्बे के बीच में मुख्य रूप से जोर दिया गया था। किस पर जोर दिया गया था? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में खाद्य, अनाज उत्पादन एवं रोजगार की उत्पादकता पर जोर दिया गया था। ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। करा अगला प्रश्न क्या करा कि पहला गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह बेलग्रेड में आयोजित किया गया था। ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न क्या करा कि निम्नलिखित में से किस आदिवासी नेता को जगत पिता धरती आबा के नाम से जाना जाता है? धरती आबा के नाम से जाना जाता है तो इसका हो जाएगा option number D, Birsa Munda हो जाएगा। बिरसा मुंडा को कहा जाता है। इन्हीं के जन्म दिवस पर पंद्रह नवंबर को झारखंड का गठन हुआ था और झारखंड दिवस भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न क्या करा है कि प्रसिद्ध संगीतकार ए आर रहमान ने किस गीत के लिए बावनवां ग्रैमी पुरस्कार जीता था? तो यह जय हो गीत के लिए जीता था। ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। भारत में इंजीनियर्स दिवस कब मनाया जाता है? भारत में इंजीनियर्स दिवस पंद्रह मई को मनाया जाता है और यह एम विश्वेश्वरैया के जयंती पर मनाया जाता है।
इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन थी? इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट दुर्बा बनर्जी थी, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में वाणिज्यिक एयरलाइंस उड़ाने वाली पायलट बनी थी। कह रहा कि भारत में सब कौन सा आयोग केंद्र राज्य संबंध से संबंधित है? केंद्र और राज्य के बीच संबंध से संबंधित है तो सरकारी आयोग। ऑप्शन हो जाएगा आपको ए नंबर। कोठारी आयोग शिक्षा से संबंधित है। राधा कृष्णन आयोग जो भी जो है शिक्षा से संबंधित है। अगला प्रसंग करें, वर्तमान में कौन सा पठार हिम आवरण, वर्तमान में कौन सा पठार हिम आवरण के नीचे पाया जाता है? तो अंटार्कटिका का पठार जो है हिम आवरण के नीचे पाया जाता है। मेघालय का पठार जो है वह दक्कन पठार का ही भाग है, प्रायद्वीपीय भाग है। दक्कन ट्रैप भी जो भारत में पाया जाता है। अगला प्रश्न करें कि संविधान के चवालीसवें संशोधन के बाद कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो मौलिक अधिकार नहीं, संपत्ति का अधिकार को अब विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार उसी को कहा जाता है, बना दिया गया है उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा देश एशियाई खेलों 2030 की मेजबानी करेगा? एशियाई खेल 2023 की मेजबानी कौन करेगा? 2030 में कतर के द्वारा किया जाएगा। 2026 में किया जाएगा जापान में, 2022 में चीन में आयोजन किया गया है। आंसर रहेगा ए नंबर। प्रश्न करें, निम्नलिखित में से किस राज्य में अजी लामू लोकनृत्य मनाया जाता है? अजी लामू लोकनृत्य प्रचलित है या अरुणाचल प्रदेश का लोकनृत्य है? ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर। किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को ऑस्कर 2022 के लिए नामांकित किया गया? ऑस्कर 2022 के लिए नामांकित किया गया the right with the fire, यह जो है उत्तर प्रदेश के चित्रकूट के चित्रकूट का जो है वर्णन है इसमें, राइट विथ द फायर के लिए। अगला प्रश्न करा है कि फेडेक्स कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? फेडेक्स कप आपको गोल्फ से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। फुटबॉल से संतोष ट्रॉफी संबंधित है। कौन सा स्वतंत्रता के रूप में विकास पुस्तक के लेखक है? स्वतंत्रता के रूप में विकास पुस्तक का लेखक कौन है? फ्रीडम फॉर डेवलपमेंट पुस्तक का लेखक है आपको अमर्त्य सेन। ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। एडम स्मिथ ने वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक लिखे थे, अरुंधति राय के द्वारा लिखा गया है। The God of small things. Luxembourg की मुद्रा क्या है? लग्जमबर्ग की मुद्रा यह यूरोपीय कॉन्टिनेंट का देश है, यूरोपीय सदस्य देश है, यूरोपीय का मुद्रा यूरो, ऑप्शन इसका हो जाएगा बी नंबर। उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात की दिशा किस प्रकार होती है? उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात की दिशा जो है वामावर्त होता है, ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर, एंटी क्लॉक। दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज। मलेशिया की राजधानी क्या है? तो मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है, ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। मालदीव की राजधानी माले है, बांग्लादेश की ढाका है, मॉरिशस का पोर्ट लुइस है। अगला प्रश्न कह रहा है कि बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का अंतिम governor general Lord William Bentinck था।
ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। वारेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना था। कॉर्नवालिस का जो है समाधि स्थल कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में। इसकी मृत्यु इंडिया में ही हो गया था। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का मुख्यालय कहाँ? एफ ए टी एफ का मुख्यालय पेरिस में। ऑप्शन नंबर हो जाएगा तीन number. Land of midnight sun के नाम से किसे जाना जाता है? लैंड ऑफ मिडनाइट सन के नाम से नॉर्वे को जाना जाता है। लैंड ऑफ मॉर्निंग सन के नाम से जापान को जाना जाता है। पूर्वोदय सूर्योदय का देश जो है जापान को जाना जाता है। अगला प्रश्न कराए, निम्नलिखित में से कौन सा पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखा गया है? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया तो यह लिखा गया a bunch of old letters लिखा गया है ए जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। निम्नलिखित में से किस टीम ने उबैदुल्ला खान हॉकी कप जीता है? उबैदुल्ला खान हॉकी कप भारतीय रेलवे के द्वारा जीता गया। ऑप्शन हो जाएगा चार नंबर। सीरिया की राजधानी कहाँ है? सीरिया की राजधानी आपको दमिश्क है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा दो नंबर। अजरबैजान की राजधानी बाकू है। बहरीन की राजधानी मनामा है। पूर्वी तिमोर का राजधानी दिल्ली है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष नहीं थी? तो एन, एनी बेसेंट सबसे पहली महिला थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। यह बनी थी 1917 ईस्वी में। सरोजिनी नायडू 1925 में बनी थी, जो पहली भारतीय महिला थी। कमला देवी चट्टोपाध्याय ये कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बनी थी। अरुणा आसफ अली कांग्रेस के अध्यक्ष बनी थी। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पड़ोसी देश नहीं? भारत का पड़ोसी देश नहीं, म्यांमार भारत का पड़ोसी है, चीन पड़ोसी, मालदीव पड़ोसी है, संयुक्त अरब अमीरात जो है पड़ोसी देश नहीं, यह खाड़ी देशों में से एक है। अक्टूबर 2022 में प्रतिस्पर्धा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? प्रतिस्पर्धा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है आपको संगीता वर्मा को। ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है क्या, निम्नलिखित में से किसे अगस्त 2022 में बिहार विधान परिषद का अध्यक्ष, बिहार विधान परिषद का अध्यक्ष बनाया गया? तो बिहार विधान परिषद का अध्यक्ष बनाया गया देवेंद्र चंद्र ठाकुर को। अतुल प्रसाद जो है BPSC का चेयरमैन बनाया गया। निम्नलिखित में से किस अंग्रेज गवर्नर जनरल ने निचले बर्मा को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया था? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा मिलाया गया था। ऑप्शन नंबर हो जाएगा क्या, तो तीन नंबर। डलहौजी का काल अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन तक था।
सिमलीपाल टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? सिमलीपाल टाइगर रिजर्व उड़ीसा में स्थित है। आंसर हो जाएगा एक नंबर। 1928 में वल्लभ भाई पटेल ने भू राजस्व में वृद्धि के खिलाफ किसान आंदोलन का नेतृत्व किस स्थान पर किए थे? तो यह बारदोली में किए थे। ऑप्शन हो जाएगा क्या? तो तीन नंबर। खेड़ा सत्याग्रह 1918 ईस्वी में हुआ था, 1918 में हुआ था। अहमदाबाद भी 1918 ईस्वी में किया गया था। लाहौर अधिवेशन जो है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किया गया था, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन। साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान लगी चोटों से शिकार होने के कारण मृत्यु हो गए थे। लाला लाजपत राय हो गए थे, शिकार हो गए थे और बाद में इनकी मृत्यु हो गई थी। आंसर हो जाएगा ए चार नंबर। बाल गंगाधर तिलक को क्या कहा जाता है? तो यह जो है लोकमान्य के नाम से जाना जाता है, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। निम्नलिखित में से किस ऑपरेशन के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत के मेडिकल छात्रों को यूक्रेन से बाहर लाया गया? तो लाया गया था आपको ऑपरेशन गंगा के तहत। ऑप्शन क्या हो जाएगा? चार नंबर। अफगानिस्तान से लाया गया था, उसका नाम था ऑपरेशन देवी शक्ति। किस वन्यजीव अभयारण्य को पाइथन रिफ्यूजी प्लेस के नाम से जाना जाता है? पाइथन रिफ्यूजी प्लेस के नाम से रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभयारण्य को जाना जाता है। रामगढ़ विषधर वन्यजीव अभयारण्य यह कहाँ? तो ये आपको राजस्थान में पड़ता है, राजस्थान में स्थित है। अगला प्रश्न क्या करा कि दो विदेशी तीर्थ, सॉरी, वो विदेशी तीर्थयात्री जिसने हर्षवर्धन के दरबार में समय व्यतीत किया था वह कौन था? तो वह हेन सांग था। ऑप्शन हो जाएगा क्या? दो नंबर। हेन सांग फाहियान आया था किसके समय? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था। अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि एम एफ हुसैन ने कौन सी फिल्म बनाई थी? M S M F Husain कौन सा फिल्म बनाई थी? तो यह मीनाक्षी फिल्म बनाई थी। मीनाक्षी फिल्म जो है एम एफ हुसैन ने बनाई थी। एम एफ हुसैन के द्वारा बनाया गया फिल्म मीनाक्षी था। वो उसमें जो है मीनाक्षी 2004 में आई एक निर्देश एक फिल्म थी जो इसका निर्देशन एम एफ हुसैन ने किया था। कुणाल कपूर और रघुवीर थे ही था मीनाक्षी फिल्म। अगला प्रश्न क्या इसमें जो है क्या एम एफ हुसैन हो गया। एक नवंबर 2022 को थोक खंड में डिजिटल रुपये की पायलट परियोजना का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो आरबीआई के द्वारा किया गया है। ऑप्शन हो जाएगा एक नंबर। आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है, सेबी का मुख्यालय भी मुंबई में, नाबार्ड का मुख्यालय भी मुंबई में ही है, एसबीआई का मुख्यालय भी मुंबई में। एसबीआई का स्थापना 1955 ईस्वी में किया गया था, नाबार्ड के उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में किया गया था, आरबीआई 1935 में किया गया था, सेबी की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न कर रहा है कि गो गेट education कविता किसके द्वारा लिखी गई? गो गेट education कविता सावित्रीबाई फूले के द्वारा लिखी गई। ऑप्शन नंबर हो जाएगा तीन।
करा सरयू नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? सरयू नदी के किनारे अयोध्या शहर स्थित है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। अहमदाबाद साबरमती नदी के किनारे स्थित है। विजयवाड़ा जो है कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। कह रहा है कि एक कोई भी इलेक्शन में आपको कोई भी प्रतिनिधि अपना जमानत खो देगा यदि कोई भी अपना वोट कितना से नहीं प्राप्त करेगा मतदान से, तो, तो अगर मतदान किए गए वैध मतों से एक बटा छः से अधिक मत नहीं प्राप्त करता है तो वह अपना जमानत राशि खो देता है। प्रश्न छूट गया था। पांच जगत वर्गीकरण की शुरुआत किसने की थी? तो पांच जगत वर्गीकरण की शुरुआत आर एच व्हिटेकर के द्वारा किया गया था। उसमें था मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई माने होता है कवक, प्लांटी माने होता है पौधे और पादप, और एक होता है ममेलिया स्तनधारी जंतु जगत एनिमेलिया। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि जीवाणुओं में कौन सा अंग माइटोकॉन्ड्रिया के समृद्धि अंग है? माइटोकॉन्ड्रिया के समृद्धि अंग है तो यह मध्यिकाय होता है। मध्यिकाय जो है माइटोकॉन्ड्रिया का समृद्धि अंग होता है। ऑप्शन हो जाएगा क्या? तो चार नंबर हो जाएगा। कह रहा है कि प्रोकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट दोनों का अभाव रहता है। मध्यिकाय वह संरचना होता है जिसे प्रोकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया की भूमिका निभाने के लिए माना जाता है। यह यूकैरियोटिक माइटोकॉन्ड्रिया के अनुरूप होते हैं और मध्यिकाय में श्वसन करने में सहायता करते हैं। ठीक है, ये प्लाज्मा झिल्ली के आधार द्वारा बनते हैं। ये एंजाइम में बहुत समृद्ध होते हैं। डीएनए संश्लेषण और कोशिका भित्ति की प्रतिकृति में भी सहायता करता है। अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि विटामिन डी के अवशोषण के लिए महत्वपूर्ण होता है, कौन सा महत्वपूर्ण होता है? तो कैल्शियम महत्वपूर्ण होता है। ऑप्शन हो जाएगा क्या? तो तीन नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मानव आँख के फोटो पिगमेंट किससे बने होते हैं? तो मानव आँख का फोटो पिगमेंट एक प्रोटीन और एक एल्डिहाइड के द्वारा बने होते हैं। ऑप्शन हो जाएगा तीन नंबर। प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक नहीं है? प्रकाश संश्लेषण के लिए सी ओ टू आवश्यक है, कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य प्रकाश, क्लोरोफिल और जल की आवश्यकता होती है। ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती। ऑक्सीजन जो है प्रकाश संश्लेषण के बाद विमुक्त होते हैं, निकलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन का समृद्ध स्रोत नहीं है? प्रोटीन का समृद्ध स्रोत नहीं है तो आपको हो जाएगा मूंगफली का तेल प्रोटीन का समृद्ध स्रोत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा पौधे के लिए प्राथमिक बृहत पोषक तत्व नहीं है? प्राथमिक बृहत माने होता है अधिक मात्रा में जरूरत नहीं पड़ता है तो जिंक का। बाकी कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम का अधिक मात्रा में जरूरत बृहत पोषक तत्व है। दो वैकल्पिक रूप में भिन्न माध्यमों से प्रकाश गुजरने प्रकाश किरणें के मुड़ने को क्या कहते हैं? प्रकाश किरणें के मुड़ने को जो है अपवर्तन कहा जाता है। ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर।
कह रहा है कि जब एक ही छत से धरातल की ओर एक पत्थर गिराया जाता है तो पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी? जब वह गिराया जा रहा है एक ही तल से, यहाँ से गिराया जा रहा है कोई भी पत्थर को, तो उसका अधिकतम गतिज ऊर्जा जब होगा जब वह धरती से टकराने के जस्ट कुछ समय पहले उसका अधिकतम गतिज ऊर्जा होगा। ऑप्शन हो जाएगा धरातल को स्पर्श करने से तत्काल पहले, ऑप्शन तीन नंबर। एंगस्ट्राम किसकी इकाई? एंगस्ट्राम जो है तरंग दैर्घ्य की इकाई है, ऊर्जा की इकाई जूल होता है। <coughs> आवृत्ति को जो है हर्ट्ज से मापा जाता है। वेग का होता है मीटर प्रति सेकंड। रेबीज रोग का कारक क्या होता है? रेबीज रोग जो है विषाणु के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर हो जाएगा। डॉट डॉट त्रिपरमाणुक अणुओं का एक उदाहरण। त्रिपरमाणुक हुआ जैसे ऑक्सीजन का ओ थ्री लिख, ओजोन का ओ थ्री लिखते हैं तो यह हो जाएगा त्रिपरमाणुक। हाइड्रोजन का एच टू लिखें ये द्विपरमाणुक होता है। सल्फर का एस लिखें ये बहुपरमाणुक में आता है। हीलियम का एच ई लिखा जाता है। कर हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा? हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक जो होता है वो ट्राइटियम होता है। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। हाइड्रोजन का तीन समस्थानिक होता है, ड्यूट्रियम, ट्राइट्रियम और प्रोट्रियम होता है, तीनों होता है। पृथ्वी के चारों ओर एक वृत्ताकार परिक्रमा करने वाले उपग्रह की कुल ऊर्जा क्या है? तो उसका कुल ऊर्जा हमेशा ऋणात्मक होता है। ऑप्शन हो जाएगा दो नंबर। अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि खाद्य परिरक्षक के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? खाद्य परिरक्षक के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो चीनी का, सिरका का, नमक का, ये सभी का इस्तेमाल खाद्य परिरक्षक के रूप में किया जाता है। भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? भारी जल का रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। ऑप्शन दो नंबर। हाइड्रोजन के स्थान पर उसका समस्थानिक ड्यूटेरियम लेता है। कर अगला प्रश्न क्या करा कि भोपाल गैस त्रासदी में कौन सा मुख्य रसायन जिम्मेदार था? तो मिथाइल आइसोसाइनेट जिम्मेदार था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? एक नंबर हो जाएगा। आगे प्रश्न संख्या इतना ही था, टोटल सत्तर प्रश्न है जिसका कि सोल्यूशन कराया गया। कृपया वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अपने दोस्तों में शेयर करते रहें।